हाई स्टुडेंट कैसे हैं आप माई नेम इस विद्या सागर सिर्वास्त देखो स्टुडेंट हम लोग पढ़ रहे हैं यूपी-पी-जी-टी और आज हमने यूपी-पी-जी-टी 2021 का एक कोश्चन लिया हुआ है यह galvanometer has a resistance of 80 ohm and deflects full scale for a potential of 20 millivolt across it how large a series resistance to require to convert it to a 5 volt voltmeter तो पहले देखो स्टुडेंट करेंट निकालो galvanometer की जो करेंट होगी आई जी इसका जो full deflection bolt है VG upon इसका resistance G होता galvanometer का तो उपर हमारा दिया है 20 millivolt दिया है तो 10 to the power minus 3 हुआ upon 80 ठीक अगर हम इसको लिखें इस्टुडेंट तो 20 से 80 क्वेंसिल कर दो 1 upon 4 into 10 की power minus 3 ampere हुआ ये current हुई आई जी हमारी हुई galvanometer में current हुई आप देखो स्टुडेंट जब हम इसका conversion करते हैं तो हमारा ये galvanometer है जी इसके series में एक बड़ा resistance लगाते हैं ऐसे ठीक तो यहां से यहां तक का जो potential होता ये वी होता है ठीक है यह हमारा potential वी होता है अब इसी में current जाती हमारी आई जी जाती है ठीक है अगर हम यहां से देखें student तो हमारे पास जो वी का फार्मूला आ रहा है ये resistance अगर हम आर लेट कर लें इसी को पूछ रहा है कि आर कितना इसके series में connect करें ठीक है इस आर की value आपको निकालनी है तो हम इसको ऐसे निकाल सकते हैं v is equal to ig अब रेकेट में g और प्लस r होगा ठीक यहां से हमारे जो r का फार्मूला बनेगा student r is equal to बनेगा v upon ig v upon ig minus का g बनेगा ठीक है value सब आपको पता है रख के निकाल लो student r is equal to v हमारा दिया है 5 volt ठीक 1 upon 4 into 10 की power minus 3 और total minus का 80 आप देखो student यह 4 उपर चला जाएगा power 3 भी उपर चली जाएगी तो उपर हमारा आजाएगा 20,000 ठीक minus 80 आजाएगा इन दोनों का difference कर लो student तो हमारा फोर आप्शन करेक्ट आ रहा है इन दोनों का difference ठीक है तो यह difference हमारा आ रहा है फोर आप्शन तो हमारा फोर आप्शन करेक्ट है ओके student आप हमारा चैनल देखते रहे है लाइक और सब्सक्राइब करते रहे है ताकि हम आपके लिए नए नए वीडियो अप्लोड करते रहे है ठीक है ओके गुड डे